How to fix Paytm your bank has declined problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे पेटीएम के इस प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व कैसे कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है इसलिए भी हमें होते हैं क्योंकि कोई चीज़ हम गलत कर देते हैं पेटीएम के अंदर पे, तो उसके वजह से प्रॉब्लम आते हैं। ठीक है, तो अगर आपको भी इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू आ रहा है तो ये वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें। मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि कैसे आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगा। ठीक है, साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पे इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं ये भी मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर किए हुए शुरू करते हैं और जानते हैं दोस्तों यहाँ पर कैसे हमें ये प्रॉब्लम फिक्स करना है। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम की रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कीजिए। दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको पेटीएम पर जाना है और जब दोस्तों आप कोई ट्रांजैक्शन या फिर आ, कोई यहाँ पर दोस्तों मान लीजिए पेमेंट्स, ठीक है, वो कर रहा है, तो उस वक्त दोस्तों आपका जो कार्ड नंबर है, ठीक है, आपका जो कार्ड नंबर है अगर वो आप गलत क्लिक कर देते हैं तो उसमें प्रॉब्लम हो सकते हैं। और साथ ही साथ आपका जो सीवीवी नंबर है अगर वो आप गलत ऐड कर देते हैं तो आपको ये प्रॉब्लम होगा। ठीक है, तो इसीलिए दोस्तों जब भी आप कोई ट्रांजैक्शन या फिर कोई पेमेंट करते हैं तो दोस्तों आपके जो कार्ड है उसके बैक साइड में देखिए वहाँ पर सीवीवी नंबर होगा, तो उसको सही से ऐड कर लीजिएगा। बस यही नहीं, आपके जो एक्सपायरी डेट है कार्ड का, ठीक है, आपका जो एक्सपायरी डेट है कार्ड का उसको भी आपको सही से एंटर करना है। ठीक है, जो कार्ड पे लिखा हुआ है front page, front front side में देखिए वहाँ पे आपको कार्ड का एक्सपायरी डेट दिखेगा। ठीक है, आपको वहाँ पे एक्सपायरी डेट दिखाई देगा, तो वहाँ पे ठीक है जो नंबर डेट लिखा हुआ है वो आपको एंटर करना है और उसके बाद आपका सही सीवीवी नंबर ऐड करके आप पेमेंट या तो फिर ठीक है यहाँ पर रिचार्ज वगैरह सब कुछ कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर दोस्तों आपको ऐसा कोई भी प्रॉब्लम हो जाते हैं तो आप सिंपली ये तरीका, ये सॉल्यूशन यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं और आप इस चीज़ को एक बार चेक ज़रूर करें, इससे आपका काम बन जाएगा। अगर दोस्तों ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आपको दोबारा से होते हैं तो आप प्रोफाइल पर क्लिक करके twenty four into seven support, ठीक है, हेल्पलाइन नंबर है, तो उसमें जाके आप यहाँ पर उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो थोड़ा सा नीचे पर आपको आ जाना है।
ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, ठीक है। तो यहाँ पर आप नीचे पर आ जाइए, नीचे पर आपको दिखाई देगा आपका ट्वेंटी फोर इंटू सेवन सपोर्ट, ठीक है। तो वहाँ पर क्लिक करना है एंड देन आप सिंपली उन्हें मैसेज कांटेक्ट कर सकते हैं। तो बस दोस्तों इस तरीके से आपका प्रॉब्लम वो सॉल्व कर देगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.